Hello guys, welcome back to the P square salon. और आज मैं मिलवा दूं आपको ये, पहले तो हेयर देखिए मैडम के, और मैम का नाम है Dreamgirl ऑफिशियल, जिनकी वीडियोस आप देखते रहते हो। तो ये बहुत दूर से आई थी, काफ़ी टाइम से वीडियोस देख रही थी, इनके लिए इनका फीडबैक आपको ऑलरेडी पता चल गया है, मिल गया है। ओके, ये देखिए Dreamgirl ऑफिशियल हमारी ये रही Muskan shekh. आप इंस्टा पे जिनकी वीडियोस देखते रहते होंगे या फेसबुक पे। सो गाइज, इनका हमने मेकओवर करना है, कलर्स करना है, पूरा रीग्रोथ हो गया है। इनको बहुत सेटल सा कलर चाहिए, ठीक है। ऐश कलर ये इनको पसंद ही नहीं आ रहा, देखो दिख रहा है ना एक्शन से, ठीक है। तो हमने बैक कॉमिंग करके इनका पहले सेक्शन करते हैं, फिर बैक कॉमिंग करके इनका हाईलाइट मिक्स Balayage करते हैं। अब वो कैसे कैसे होता है देखिए स्टेप टू स्टेप। पहले हम प्रीलाइट करेंगे, फिर इनके रूट पे भी या लेंथ पे, रेस्ट ऑफ हेयर पे ग्लोबल करेंगे, जिनको हम डार्क करेंगे फोर फोर के अराउंड फोर टू फाइव, क्योंकि इनका बिल्कुल ही ना पहले वाले कलर के बाद से अब इनके जो हेयर हैं बिल्कुल ड्राई ड्राई से हो गए हैं। तो हम हर कलर के अंदर या ये हाई लिफ्टिंग जो कर रहे हैं, हमने जिगजैग करके मैंने इसमें पार्टिंग निकाली है। तो हर चीज़ के अंदर हम इसके अंदर प्लेक्स ऐड करेंगे, जिससे कि हेयर की क्वालिटी बहुत अपग्रेड रहे, बहुत क्वालिटी की रहे, ठीक है। हेयर की क्वालिटी बिल्कुल भी नहीं गिराएंगे। लास्ट में भी मैम का फीडबैक लेंगे कैसा कैसे है, ठीक है। अब देखिए बैक टू बैक जल्दी से लाते हैं, क्योंकि मैम इतने बड़े हैं तो वही टाइम तो होता नहीं इनके पास, राइट। तो अब देखो कैसे कैसे हो रहा है सब कुछ, आपको समझ आ जाएगा धीरे धीरे। प्रॉपर यही सेम पैटर्न चलता रहेगा। जिगजैग में पार्टिंग निकाल के देखो, देखो जिगजैग में निकाल के हाईलाइट निकाली हल्की सी, इसी को बैक कॉम किया, मर्ज कर देंगे, फिर उसके ऊपर कलर लगा देंगे हम, जिससे ऊपर मर्जिंग आ जाएगी और बहुत फाइन सा एक रिजल्ट निकल के आउटकम आएगा। वो कैसा आएगा वो ज़रूर दिखाएंगे फाइनल में, एक ही वन शॉट के अंदर ही सारा चलेगा, बहुत ही फाइन रहेगा सब कुछ, टेंशन मत लीजिए, ओके। सारी चीज़ ऐसी चलेंगी और जो चीज़ आउटकम आने वाली है वो बिल्कुल भी डैमेज नहीं करेगी, क्योंकि हमने इसके अंदर प्लेक्स एडिट किया है। प्लेक्स, अब प्लेक्स क्या है? प्लेक्स आपको मैंने बता दिया, प्लेक्स एक ट्रीटमेंट है जो कलर और किसी भी ट्रीटमेंट पर आप ऐड कर सकते हो, जिसमें आपको हेयर की स्ट्रेंथ को बनाए रखना है। प्लेक्स ओला का भी प्लेक्स आता है, फाइबर का प्लेक्स आता है, वेला का प्लेक्स आता है, तो बहुत सारे प्लेक्स एक ट्रीटमेंट का नाम है, बहुत सारी कंपनियां बनाती है। जिस भी कंपनी का आपको अच्छा लगे वो जाके यूज़ करो, ओके।
सो गाइस ये देखिए अब।
बिल्कुल स्टेप टू स्टेप करते करते हमने इसको अच्छे से कर लिया है। हमने बिल्कुल हमारा पूरा सेक्शन Balayage का विद हाईलाइट्स जो है बिल्कुल पैकअप होने वाला है पूरा। बस हमारा एक क्राउन सेक्शन, बॉक्स सेक्शन जिसको आप कहते हो, वो रह गया है। अब बैक टू बैक करते हैं और आपको मैं एक सेक्शन दिखाता हूँ उसके फ्रंट से जस्ट पहले वाला कितना फाइन तरीके से करना है। देखो फ्रंट ना किसी भी चीज़ में फ्रंट, भले स्मूथनिंग में हो या फिर किसी हेयर कटिंग में हो या कलर में हो, फ्रंट को बड़ा ना डीपली डिस्क्राइब किया करो, डीपली बनाया करो। ये देखो जिगजैग पार्टिंग निकाली, यहाँ से हाईलाइट आई, इसमें से बैक कॉम किया, अच्छे से बैक कॉम किया, फॉइल उठाया, लगाया और उसके अंदर कलर लगा दिया, प्रीलाइट कर दिया इस चीज़ को। अब प्रीलाइट में भी हमने इसके अंदर प्लेक्स एडिटिव है, तो जिससे ये डैमेज नहीं होगा, नहीं होगा और नहीं होगा।
राइट। अब एक फ्रंट पे बांध देते हैं इनको फ्रंट की फिनिशिंग देने के लिए। देखिए बिल्कुल फ्रंट पे आए, इसमें भी हमने यहाँ से निकाला हल्के से मर्जिंग, क्योंकि इनको अगेन डिसेंट चाहिए। डिसेंट के चक्कर में ज़्यादा ना फ्रंट को ज़्यादा हाईलाइट नहीं कर सकते, नहीं तो वो थोड़ा सा पॉपअप होकर दिखता है। हालांकि वो पॉपअप होकर दिखना अच्छा होता है, लेकिन अब क्लाइंट चॉइस है, यहाँ पे हमने क्लाइंट के अकॉर्डिंग वर्क करना है, जिसको मैं हमेशा ही आपको बताता हूँ, do work according to client. ये हमारी Balayage हाईलाइट्स मिक्स होके बन गई है। अब हमारा आ गया लेंथ। लेंथ पे वर्क करते हैं, लेंथ को इवन करते हैं। देखिए बचे हुए रेस्ट ऑफ हेयर जितने बचे उनके लेंथ पे हम वर्क कर रहे हैं, और जैसे लेंथ पे कलर आता है हम रूट्स पे कलर लगा देंगे, याद रखना। और जैसे आप Global कर दोगे, ये बाल उलझते पड़ रहे हैं ना, इन पे कलर लगते ही लेंथ पे ये सारे एक तरफ सेटल्स हो जाएंगे। देखो जिन पे कलर लग गया है ना, जिन पे कलर्स लग चुके हैं लेंथ पे, वो देखो एकदम से सेटल्स ही एक साइड में हो गई है। सब सब में लग जाएगा, हो जाएगा। इस काम में आप किसी की असिस्टेंट की हेल्प ज़रूर लें बिल्कुल, क्योंकि फॉइल डिसबैलेंस ना हो। ये दिखने में आसान लगता है बहुत ही, लेकिन ना एक तरीके से नॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो खिचड़ी पक जाती है, और ये खिचड़ी को संभालना एक्सपीरियंस के बेसिस पे आता है, वैसे नहीं आता, समझिए। ये खिचड़ी एक्सपीरियंस के बेसिस पे संभलती है, दिखने में तो आसान है, क्योंकि लास्ट में जब आप इस चीज़ को करते हो तो बिल्कुल वो खिचड़ी बड़ी दिक्कत दे जाती है, राइट। आप देख रहे हो कि रूट्स पे नहीं लग रहा है कलर बिल्कुल भी, देखो ध्यान से देखो, रूट्स हटा के तरीके से लग, रूट्स पे भी लगेगा बाद में जब वो प्रॉपर एप्लीकेशन हो जाएगी। तो अगेन मैं बता दूं, पहले हमने प्री लाइट किया, अब हमने इसके अंदर पाँच नंबर का जो बेस शेड है वो लगाया है। वो लगाने के बाद ये हमारा प्री लाइट का सेक्शन है, जो हमारा कलर देख रहे हो आप, डार्क लग रहा है ना, पाँच नंबर डार्क किया तो ऐसा है, राइट। और एक चीज़ और, जब वो खुलेगा तो अभी गीले में आपको डार्क दिख रहा है, इतना डार्क है नहीं। हमारा प्री लाइट ऑलमोस्ट हो गया है। इसको हम किससे, पर्पल शैम्पू से वॉश करेंगे। हमने अच्छे से वॉश कर लिया, पर्पल शैम्पू से वॉश करेंगे, जिसको वॉयलेट शैम्पू भी आप कहते हो। पहले तो एक बार डस्ट को सारा निकाल लेते हैं, आपको दिख रहा है डस्ट निकल गया। अब आएगा पर्पल वॉयलेट शैम्पू। अब मैं डायरेक्ट एकदम से ना वॉयलेट शैम्पू नहीं यूज़ करना, पहले आपको सारा वो कलर वलर निकाल लेना, फिर उसके बाद ये वॉयलेट शैम्पू। ऑलरेडी लेदर बन गया था, शॉर्ट लेना भूल गए थे तो अगेन फिर से कर रहे हैं। <laughs> डबल डबल प्रोडक्ट्स एप्लीकेशन आप लोगों को दिखाने के लिए फिर से करना पड़ रहा है, राइट। ये कलर ट्यूब्स है, कलर ट्यूब्स हमारी आपको दिखा दी गई है, साइड में दिख भी जाएगी, ठीक है। ये है हमारी सेवन पॉइंट डबल वन, देखिए उसमें वो ग्रे है, मोरफोर्स का ग्रे, ठीक है, जो कि आपको दिख भी गया है। सेवन पॉइंट डबल में हल्का सा ग्रेज डाला हमने, हल्का सा डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा। अब इनको डिपॉजिटिंग करेंगे, डायरेक्ट एप्लीकेशन करेंगे। वॉयलेट शैम्पू से वॉश के बाद डायरेक्ट बालों पे लगाया और एक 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 सेक्शंस को पकड़ के हम इस पर एप्लीकेशन कर देंगे। बिल्कुल भी टेंशन नहीं माननी, एक एक एप्लीकेशन को पकड़ के कर देंगे। ये देखिए अब एक एक सेक्शन को पकड़ेंगे, ये देखिए बिल्कुल ईजीली तरीके से होएगा, राइट। अब देखते रहिए कैसे कैसे हो रहा है, बिल्कुल फाइन दिखेगा आपको सब कुछ।
तो ये प्रॉपर डिपॉजिटिंग के बाद आपको मैं फाइनल लुक दिखाऊंगा, मतलब आपको ना मज़ा आ जाएगा यार। डिपॉजिटिंग ऑलमोस्ट हो गई है, वॉश कर लेते हैं हम। देखो कलर बिल्कुल आपको लग रहा है ना कि कलर है ही नहीं, देखो अभी भी नहीं दिख रहा ना, लेकिन जैसे ड्राई होगा ना एकदम से ग्रेइश निकल के बाहर आएगा, बहुत ही सेटल्ड सा, बहुत ही आपको फाइन लगेगा। दिखाता हूँ मैं, देखो दिख रहा है ना, अभी भी नहीं दिख रहा, अब दिखेगा। कर्ल्स कर लेते हैं उसके बाद आपको फाइनल लुक दिखाते हैं। देखो साइड्स दिख रहा है, ठीक है। तो इतना सेटल्ड सा इनको लुक चाहिए था कि जो दिखे भी और दिखे भी ना, बहुत ज़्यादा सेटल दिया है, राइट। ओके, ये देखिए फाइनल कर्ल्स के बाद देखिए फाइनल लुक, ये पर्सनैलिटी देखिए, अब दिख रहा है कैसा लगा? और बहुत ही फाइल, बहुत ही वाव लग रहा था, वाव, इतना बेहतरीन लग रहा था ना, मज़ा आ गया था कलर। ये देखो अब इसमें प्रॉपर आपको लुक मिलेगा मैम का, ये देखिए आपको हर एंगल से दिखेगा कलर, और इतना क्वालिटी भी रही हेयर की, नेक्स्ट लेवल क्वालिटी। ये देखो, अब देखो ऐसा ग्रेइश बिल्कुल सेटल्ड, बिना पैच का एकदम वाव वाला लुक है। ये देखो बैक से दिखा देता है आपको, बैक हेयर करके, ये देखिए कितना सेटल्ड आया है। सो गाइज कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके, I am waiting for your comments. ये देखिए एक परसेंट भी हेयर के अंदर कोई डैमेज नहीं दिख रहा होगा आपको, बिल्कुल भी एक परसेंट नहीं दिख रहा, राइट। तो कैसा कैसा लग रहा है आपको मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके। वाव रिजल्ट आया है। और ये चीज़ ना मैं मैम के फीडबैक भी ले लेता हूँ, मैम को कैसा लगा, प्रॉपर फीडबैक सुनेगा कि कैसा क्या लग रहा है इनको, कैसा काम हुआ है। सो Dreamgirl, ये आपका कलर बताइए कैसा लगा आपको?
मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और मुझे पहले से पता था कि मैं जैसा चाहती हूँ मुझे उससे भी बहुत अच्छा मिलने वाला है, क्योंकि मैं आई बिल्कुल अपने ट्रस्टेड सैलून में हूँ। और आप देख सकते हो मेरा जो कलर हुआ है ये अच्छे अच्छे बालों को डैमेज कर देता है, बट अभी तक मैंने अपने बालों में सिर्फ कलर करवाया, कुछ भी नहीं करवाया और मेरे बाल बिल्कुल सही है। तो मैं तो इतनी खुश हूँ, just looking like a wow wow wow. So guys ज़रूर आप लोग इनके सैलून में आओ, विजिट करो, जैसा चाहते हो उससे आपको बहुत अच्छा मिलेगा।
Thank you,
ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप मेरे हेयर देखो, मैं ये नहीं कह रही कि आप मेरे वजह से आओ, बस आप मेरे हेयर देख कर आओ कि आप बोलोगे क्या सर्विस थी। तो please visit.
thank you, thank you so much guys.